जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फरवरी माह 2022 के पहले सप्ताह के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए 1 फरवरी से 7 फरवरी तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रहों में किस तरह के बदलाव होंगे, क्या योग बनेंगे और इन योगों का प्रभाव, ग्रहों की स्थितियों में जो परिवर्तन होगा उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेगा, आपके करियर को, आपके व्यापार को, आपके प्रेम जीवन को, पारिवारिक जीवन को, स्वास्थ्य को, शिक्षा को, हर चीज के बारे में विस्तार से जानेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो हम बात कर रहे हैं एक फरवरी से सात फरवरी 2022 के कुंभ राशि फल के बारे में। अब अगर इस सप्ताह में आप ग्रहों की स्थितियां देखें तो सप्ताह की शुरुआत से ही धनु राशि में शुक्र और मंगल की युति हुई है। शुक्र मार्गी हो गए हैं उनतीस जनवरी की रात्रि में। तो सप्ताह की शुरुआत से ही ये दोनों एक ही साथ एक ही घर में बैठे हैं। और इस सप्ताह में चार फरवरी को बुध ये भी मार्गी होकर कुंभ राशि में आ जाएंगे, यानी कि बुध जो है वो आपकी लगन में बैठेंगे जहां पहले से गुरु मौजूद हैं। तो गुरु के साथ बुध की युति होगी। ये एक गुरु बुध की युति, धनु राशि में शुक्र मंगल की युति, मकर राशि में शनि बैठे हुए हैं। तो यहाँ जो युतियां हैं ये बड़े कमाल की होने वाली हैं। अब ये तो हो गए जो कुछ जो ग्रह हैं वो राशि बदल रहे हैं। इसके अलावा दो फरवरी से गुप्त नवरात्रि भी है जो दस फरवरी तक है। तो यह गुप्त नवरात्रि की भी जो ये साथ साथ चलेगा तो माँ दुर्गा का आशीर्वाद भी आप प्राप्त कर सकते हैं। और जो सप्ताह का पहला दिन है एक फरवरी का दिन, इस दिन मौनी अमावस्या है। तिथि के अनुसार इस दिन मौनी अमावस्या है जो इस दिन को बड़ा महत्वपूर्ण बना रही है। तो कुछ इस तरह से इस सप्ताह की शुरुआत हो रही है। अब इन सभी चीजों का कैसा प्रभाव आपके ऊपर होगा तो देखिए, एक तो आपको अपना मूड बदलने की आवश्यकता होगी, क्योंकि किसी आ, का जो वाद विवाद है वो आपके अच्छे स्वभाव पर भारी पड़ सकता है। इसलिए अपना मूड बदलें। और मूड बदलने का मतलब है किसी सामाजिक आयोजन में आप शिरकत कर सकते हैं और समाज के कुछ लोगों के साथ मुलाकात आप कर सकते हैं। ऐसे लोगों से मिलना जुलना आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगा। उनके अनुभव से बहुत कुछ सीख आपको मिलने वाली होगी और इससे आपको कुछ सही निर्णय लेने में मदद भी प्राप्त हो सकती है। अब ये जो सप्ताह है ये आपकी जिंदगी में कुछ कई बड़े परिवर्तन भी लेकर आएगा, क्योंकि ग्रहों में बड़ी फेरबदल है, बड़ी उठापटक है। एक तो वेतन वृद्धि के कई योग बनेंगे आपके लिए।
आपके लिए वेतन वृद्धि हो सकती है इस सप्ताह में, इन सात दिनों में, जिसके कारण जीवन में खर्चे में भी वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। कहता है ना कि पैसा आता है तो खर्चा भी बढ़ता है तो वैसा ही स्थितियाँ यहाँ बनती हुई दिख रही हैं तो थोड़ा सा हाथ को टाइट करके चलें, वरना इसका असर आपकी आर्थिक स्थिति पर पड़ेगा और जो आप खर्चा, जो आप वेतन वृद्धि लेकर आएँगे खर्चे की वजह से, वो कुछ खास आपको फिर रिजल्ट नहीं दे पाएगा। अगर आप खुद को आर्थिक रूप से और अधिक मजबूत बनाना चाहते हैं तो अपने जिस बेवजह के नियंत्रण, खर्च पर नियंत्रण लगाना होगा और उसके संचय की तरफ आपको प्रयास करना होगा। इस सप्ताह समाज के कई बड़े लोगों से आपकी मुलाकात हो सकती है, जिसकी वजह से आपको उचित समय पर उचित अवसर प्राप्त हो सकते हैं। और देखिए, जब इंसान स्वयं भी उसके लिए प्रयास करता है तो ये जो चीज़ें हैं ये काफ़ी हद तक आपके लिए पॉजिटिव हो जाती हैं, क्योंकि ये मुलाकात आपको समाज में तो पद प्रतिष्ठा दिलाएगी ही, साथ ही साथ परिवार में भी मान सम्मान दिलाने का कार्य करेगी। बुध जो कि आपके लगन में बैठे हैं और गुरु के साथ युति कर रहे हैं, व्यापारियों के लिए अच्छे योग बना रहे हैं। बुध का आपकी लगन में बैठना शिक्षा के प्रति इस राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनको प्रेरित करेगा, क्योंकि बुध जो है वो शिक्षा के स्वामी भी हैं। तो स्टूडेंट्स अपनी शिक्षा पर ध्यान देंगे, ध्यान देंगे कि ये समय आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है और उसका फायदा आप उठाएँगे और उस पर आप पूरी तरह से अपनी पढ़ाई के प्रति समर्पित रहेंगे। और देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में इस पूरे सप्ताह में विद्यार्थियों को कई सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे और खास तौर से वो छात्र जो विदेश जाकर पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं, उनके लिए ये सप्ताह विशेष रूप से फलदायी साबित होगा। एक बार फिर से जो मन में तमन्नाएँ थीं वो सभी जागेंगी, तो इसीलिए ये समय काफी अनुकूल आपके लिए रहा है। और देखिए, कुछ नए काम की शुरुआत भी ये सप्ताह दर्शा रहा है। जो ग्रहों की स्थितियाँ हैं, कई ग्रह एक साथ जो बैठे हैं और निवेश करने के लिए भी उपयुक्त और बेहतर योग आपको देखने को मिलेंगे। ऐसे में अगर आप किस इस दौरान निवेश या कोई नया काम शुरू करते हैं तो आपको अच्छा लाभ होना संभव है। इस अवधि में आप कोई नया निवेश कर सकते हैं जो आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। तो ये काफी अच्छा है आपके लिए, इस समय का आप लाभ उठा सकते हैं और आपके कार्यक्षेत्र में भी कई तरह के बदलाव इस सात दिनों में देखने को मिलेंगे। आर्थिक मामलों में भी ठीक ठाक समय रहेगा और उन्नति होनी तो निश्चित है आपके लिए। बुध का प्रभाव बहुत अच्छा है। गुरु जो कि आर्थिक स्वामी हैं, आर्थिक स्थिति के आपके स्वामी हैं, जो लगन में बैठे हुए हैं, ये बुध के साथ मिलकर अच्छी स्थितियों को बनाने वाले हैं।
व्यापारिक जो हानि हुई थी उनकी भरपाई करने का समय है। उनकी भरपाई करने के लिए आप क्या कुछ कर सकते हैं, इस चीज़ पर भी आप ध्यान देंगे। और जहाँ तक प्रेम संबंध का सवाल है तो प्रेम संबंध बड़ा रोमांटिक रहने वाला है। इस मामले में कोई महिला आगे बढ़कर आपकी मदद करती नजर आ रही है। नई इस सप्ताह में जो आपकी द्वारा यात्राएं होंगी उनसे आपको सफलता मिलेगी, उनसे मन बड़ा प्रसन्न रहेगा उन सफलताओं से, तो बड़ा अच्छा है। और सुख समृद्धि के संयोग भी हैं, सुख समृद्धि भी आपकी होगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आपका जो स्वभाव है, हंसमुख स्वभाव है, उसकी वजह से ये पूरा सप्ताह बड़ा अच्छे से व्यतीत होगा और आप अपने परिवार को भी पूरी तरीके से समय दे पाएंगे, जिससे परिवार का जो एक महत्व है वो आपके जीवन में बढ़ जाएगा। और लंबे समय के बाद कुछ लोगों को किसी प्रिय व्यक्ति से भी मुलाकात हो सकती है। ये जो सप्ताह है आ, कुछ मामलों में तो मौज मस्ती में भी बीतने वाला है। जैसे परिचितों के घर मांगलिक कार्य में शामिल होने का अवसर प्राप्त हो सकता है, तो कुछ बड़े अच्छे काम भी होने वाले हैं। और भाई बहनों के साथ भी अच्छा तालमेल बिठाने में आपको कामयाबी मिलेगी। उनके साथ भी अगर कुछ खटपट चल रही थी तो उनको भी आप सुलझाते हुए दिखेंगे। हाँ, छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है कि किसी के बहकावे में ना आए। अगर आपको किसी कोई व्यक्ति आ, किसी भी मामले में आपको बताता है तो समझ जाएं कि वो आपको बहका रहा है और उस चीज़ में आपको नहीं आना है। अगर आप अपने जीवन में सब कुछ सुखद चाहते हैं तो उसकी बातों में बिल्कुल ना आए। कामकाज के सिलसिले में कुछ लोगों को यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ सकती है, तो उस समय पर आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना हो। सेहत संबंधी छोटी मोटी परेशानियां वरना हो सकती हैं। जो फिफ्टी अबव हैं उनको घुटनों और जोड़ों के दर्द की समस्या हो सकती है, तो उनको ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। अब देखिए, इस सप्ताह में एक उपाय है जो आपके लिए बहुत उत्तम है, हनुमान पूजा। आप प्रतिदिन सुबह को ग्यारह बार ओम हनुमते नमः इस मंत्र का जाप करें। एक मंत्र, और ये सप्ताह बहुत अच्छा रहेगा। या फिर अगर आप ओम हनुमते नमः का नहीं कर सकते हैं तो आप ओम शन शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, लेकिन पूजा हनुमान जी की ही करें। इससे हनुमान जी के साथ साथ शनिदेव का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।